तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा पार्टनर्स कैपिटल, जिसमें डेथ है। डेथ का कॉन्सेप्ट एक बार देख लेते हैं हम डेथ ऑफ पार्टनर में। इसमें समस्या चैलेंजेस क्या है, देखो जब कभी भी क्वेश्चन करते हो ना, आप लोगों को अकाउंट्स क्यों पढ़ाया जाता है, सिर्फ एक ही रीजन रहता है कि आपको जब जॉब करोगे तो ये प्रॉब्लम जब आपके सामने आएगा तो उसको सॉल्यूशन देना है, तभी तो पढ़ाया जा रहा है आपको। तो होगा क्या, कई बार कहीं आप जॉब कर सकते हो जिसका पार्टनरशिप फर्म हो, मान लेते हैं एक्स वाई जेड, और जेड की डेथ हो जाती है। अब डेथ जो मैं बोलूं तो वो एक अनसर्टेन है जिसमें एक डेट फिक्स नहीं होता कभी भी, है ना। तो डेट फिक्स नहीं होता, इसका मतलब मैं सिंपली अगर आपको बताऊं कि ये जो तीनों है ना, हर साल मैं जब से ये पार्टनरशिप इनका स्टार्ट हुआ था ना, ये अपना बुक्स ऑफ अकाउंट कब क्लोज करते थे, 31/3 को, और उसी साल हो सकता है दिसंबर को भी करते हो। कब करते थे वो, 31/3 को, और 31/3 को अपना प्रॉफिट निकाला करते थे ये, और इस प्रॉफिट को अपने बांट लिया करते थे बाय वे ऑफ किसके, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपस में बांट लिया करते थे। हर साल की कहानी यही है। लेकिन जब इस पार्टनर की डेथ हो गई तो डेथ होने के बाद हुआ ये कि हमारे पास सिर्फ जो पार्टनर बचा ना, वो बचा कौन, एक्स और वाई। तो ऐसे सिचुएशन में जब इसकी डेथ हो गई मिस्टर जेड की, तो जो जेड की डेथ हुई ऐसे सिचुएशन में डेट फिक्स नहीं है कि कब इसका डेथ हुआ। मान लेते हैं कि इसका डेथ जो होता है वो होता है, सपोज करो या तो आपका एक सर्टेन ऐसा डेट आएगा, जैसे कि मान लेते हैं मैंने बोला 1/10/2020 को, या ऐसा भी हो सकता है 25/5/2020 को। तो यानी आपका जो डेथ का डेट है वो मंथ के बीच में भी हो सकता है और मंथ के स्टार्टिंग या एंडिंग में भी हो सकता है, ठीक है ना। तो जब डेथ होगा तो अब इसका क्या-क्या हिस्सा था इसके परिवार वाले मांगने आ जाएंगे। जब इसके परिवार वाले मांगने आएंगे बोले उसको बोलेंगे एग्जीक्यूटर, डिसीज पार्टनर का जो भी होगा वो होगा एग्जीक्यूटर। तो उसके फैमिली वाले जो भी हैं इसके, वो मांगने आ जाएंगे। बेसिकली वो डिमांड क्या करेंगे, नंबर 1 कैपिटल। कौन सा कैपिटल, जो इसने कैपिटल लगाया था व्यापार के अंदर वो कैपिटल दें, तो ये दोनों रिस्पॉन्सिबल है देने के लिए। नंबर 2 बोलेगा कि इसने जो गुडविल लगाया था वो भी वापसी दे। नंबर 3 ये बोलेगा कि प्रॉफिट भी दें।
तो प्रॉफिट जैसे ही मांगेगा तो इन दोनों के लिए चैलेंज आ जाएगा। चैलेंज ये आएगा, सर कैपिटल तो हमें पता है कितना था, वही तो उठा के देना है, गुडविल भी हमें लास्ट ईयर का ही निकालना है, वो भी पता है कितना दे देंगे। इसके साथ साथ रिजर्व वगैरह भी है इसमें, ऐसा नहीं है कि नहीं है। मैं तो यहां पे तीन एग्जांपल ले रहा हूं। प्रॉफिट के अंदर चैलेंज है कि प्रॉफिट तो 31 मार्च को निकलेगा, लेकिन इसकी डेथ तो टाइम से पहले हो गई। अब इसके परिवार को प्रॉफिट देने के लिए अकाउंटेंट को पूरा जर्नल, ट्रायल, बैलेंस शीट सब बनाना पड़ेगा। तो ये क्या करेंगे, एक्स वाई बोल देंगे जो भी आपके डिसीज मेंबर है, जो भी आपका पार्टनर का जो भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, उसको बोल देंगे देखो भाई साहब हम सब कुछ देने को तैयार हैं, लेकिन प्रॉफिट नहीं देंगे एक्चुअल बेसिस पे। हम आपको प्रॉफिट देने को तैयार हैं, लेकिन प्रॉफिट एक अंदाजा सा मोटा मोटी अंदाजा लेके देंगे। तो इसके परिवार वाले पूछ भी सकते हैं कि भाई कैसे दोगे प्रॉफिट, तो बोला जाएगा कि आपको जो प्रॉफिट हम देंगे ना वो अंदाजा क्या रहने वाला है, पिछले साल जितने टाइम, मान लेते हैं चार महीने काम करके वो चला गया हमारा एक पार्टनर, तो पिछले साल इसी टाइम में चार महीने तक जो कमाई रही होगी वो मान लेते हैं कि इस साल भी रही है, कोई इतना ज्यादा बदलाव तो हुआ नहीं होगा, तो उस बेसिस पे आपको प्रॉफिट निकाल के हम दे देंगे। तो उस बेसिस पे प्रॉफिट कैसे निकाला जाएगा वो सीखने वाले हैं। ये तीन नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में तीन से चार नंबर का पूछा जाएगा। तो देखो पहला टॉपिक क्या है हमारा, रेशियो तो वही है जो कि एज हमारा किसका था रिटायरमेंट में, जैसे कि मान लेते हैं इन दोनों का ratio one is to one is to one है, एक पार्टनर चला गया तो वन इज टू वन रह गया, गेनिंग रेशियो वही रहेगा जो कि पहले था। Calculation of profit main agenda आज का रहेगा जो पूरी क्लास में सीखेंगे। गुडविल वही गुडविल रहेगा, पिछले साल का प्रॉफिट गेनिंग रेशियो में निकल जाएगा। गेनिंग रेशियो में कैसे निकालते हैं आपको पता है, एक्स वाई और टू जेड हो जाएगा, ठीक है। पार्टनर्स कैपिटल जब हम करेंगे तब देख लेंगे कैसे रहेगा। तो पहले हमारा मेन एजेंडा क्या रहेगा, प्रॉफिट निकालना। हाँ बताइए क्या डाउट है?
भैया अगर लॉस निकल जाए तो
लॉस भी इसको देंगे हम, ऐसा नहीं कि प्रॉफिट के लिए लॉस होगा तो लॉस के शेयर्स भी इससे हिसाब किताब लिया जाएगा, यानी इससे कैपिटल या गुडविल में से पैसे काट लेंगे, ठीक है ना। अब मेरा एक और क्वेश्चन आपने पूछा ही है, प्रॉफिट जो निकलेगा वो एक्यूरेट प्रॉफिट होगा, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट या अंदाजे वाला होगा? तो जब कभी भी कोई चीज हम अंदाजे से निकाल के बता देते हैं ना तो वो होता है सस्पेंस में कि सही हो भी सकता है और नहीं भी, तो हम इसको बोलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस तो निकला है, लेकिन भाई साहब ये प्रॉफिट एंड लॉस कौन से वाला है, सस्पेंस वाला, तो हम इसे बोलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस। लेकिन बाय इत्तफाकन मान लो कि इकतीस मार्च को ही डेथ होती है उसकी, तब भी क्या प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस निकालना पड़ेगा क्या उसका? नहीं, तब तो भाई एक्चुअल ले जाओ आप, हमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो हमारा मेन टॉपिक कौन सा है यहाँ पे जी, मेन टॉपिक है प्रॉफिट निकालना। प्रॉफिट निकालने के लिए जो पुराने पार्टनर एक्स और वाई है वो दो तरीके के टर्म्स फॉलो करते हैं, दो तरीके से दिमाग चल सकता है उनका, और वो दो तरीका कौन कौन सा है वो देख लेते हैं। जो पुराने पार्टनर है वो दो तरीके से बोल सकते हैं, और वो दो मेथड कौन कौन से हो सकते हैं वो देखिए। एक तो वो कह सकता है कि जी हम जो प्रॉफिट देंगे आपको वो देंगे ऑन the basis of sales, यानी जो पिछले साल का सेल्स था उसी बेसिस पे हम इस बार का भी प्रॉफिट आपको निकाल के दे देंगे। जो पिछली बार का सेल्स था उसी बेसिस पे हम प्रॉफिट निकाल के दे देंगे। हम सिर्फ एक ही टॉपिक करने वाले हैं आज और बहुत सिंपल सा टॉपिक है, ठीक है ना, जो पिछले साल का सेल्स था उसके बेसिस पे। सर पिछले साल के सेल्स पे प्रॉफिट कैसे देंगे? देखो जब कभी भी हम प्रॉफिट कमाते हैं ना तो हर दुकानदार एक अपने मन में रखता है कि इससे नीचे तो मैं बेचूंगा नहीं। अगर मान लो पांच सौ रुपए की शर्ट ला रहा है तो वो सोच रहा है सौ रुपए भी नहीं कमाए तो बेचना ही नहीं है, बिजनेस ही करना बेकार है, इतने दिन से मैं मेहनत कर रहा हूं तो इतना तो कमाऊंगा ही। तो पांच सौ पे सौ रुपए यानी अपने माइंड में बीस परसेंट का मार्जिन लेकर रखा है। तो अगर मैं जब पार्टनर ने काम किया है, डेथ हुआ है, अगर पता है हमें बीस परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं तो डेथ के ड्यूरेशन का अगर आपको सेल पता चल जाए तो प्रॉफिट भी निकाल लोगे आप, सिंपल सी बात है। यानी क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, on the basis of sales, simple सी बात है, मान लेते हैं कि मैंने आपको डेटा दिया, ये साल है मेरा पूरा और ये साल है मेरा एक चार दो हजार बीस और एंड कब होगा इकतीस तीन दो हजार इक्कीस। अगर सपोज करो उसका डेथ जो है वो डेथ हो रहा है उसका तीस सितंबर को, यानी उसने जो वर्क किया वो कितने टाइम तक वर्क किया है, छह महीने। अगर मैं छह महीने का आपको सेल्स निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, हाँ प्रॉफिट निकालना बड़ी बात है, लेकिन सेल्स इजीली निकाला जा सकता है, कितने बिल है फटाफट काउंट कर लो। इस टाइम का सेल्स मैंने बता दिया कि है हमारा सपोज करो दस लाख रुपए, तो मैंने कहा कि भाई इस साल का दस लाख है और हम कई सालों से दस परसेंट मुनाफा कमाते आए हैं, कम से कम कितना कमाते आए हैं दस परसेंट। तो मैं इस साल का भी अंदाजे से प्रॉफिट निकाल सकता हूं। अगर दस परसेंट पिछले कई सालों से ट्रेंड चला आ रहा है तो इस साल भी दस लाख पे कितना कमाया होगा, दस परसेंट ही कमाया होगा, और दस परसेंट जो कमाया होगा वो होगा एक लाख। एक लाख के हिसाब से उसके परिवार वालों को कैलकुलेशन करके दे देंगे। समझ में आ रहा है मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं? तो यानी आपका जो सेल्स बेसिस का मतलब क्या है, आपको जब सेल्स बेसिस पे देगा ना तो आपको दो बातें जरूर पता होनी चाहिए। क्या क्या पता होना चाहिए दो बातें? या तो आपको जीपी, मैं जीपी नाम ले रहा हूं, वैसे जीपी नहीं है, या तो मैं बोल दूं प्रॉफिट का परसेंटेज पता होना चाहिए, या तो आपको पता होना चाहिए प्रॉफिट का परसेंटेज, और वो प्रॉफिट का परसेंटेज कब का होगा बता सकते हो आप? लास्ट ईयर। इस साल का तो निकाल ही नहीं सकते ना हम, लास्ट ईयर का पता होना चाहिए तो सिंपल निकाल लेंगे। या फिर आप प्रॉफिट का परसेंटेज नहीं दे रहे हैं तो प्रॉफिट का परसेंटेज निकालने का हमें जरिया दें, और प्रॉफिट का परसेंटेज निकालने का तरीका क्या हो सकता है, हमें लास्ट ईयर का पता ही क्या मिल जाए, लास्ट ईयर का हमें मिल जाए सेल्स पूरे साल का, और लास्ट ईयर का मुझे पूरे साल का क्या मिल जाए। अगर ये दोनों बातें आपको मैं दे दूं ना तो आप हमेशा प्रॉफिट निकाल लोगे। कैसे निकालोगे प्रॉफिट का परसेंटेज? फॉर्मूला हो जाता है हमारा प्रॉफिट अपॉन में सेल्स गुना में हंड्रेड, तो हम परसेंटेज निकाल के कैलकुलेट करके फटाफट दे सकते हैं। यानी अगर सेल्स के बेसिस पे है तो आपके सामने दो चैलेंजेस है, या तो आपको प्रॉफिट का परसेंटेज पता होगा या तो नहीं पता होगा। अगर आपको पता है तब तो कैलकुलेशन सिंपल हो जाएगा अभी, अगर नहीं पता आपको परसेंटेज तो आपको क्या चीजें ढूंढना है क्वेश्चन में, आपको एक ढूंढना पड़ेगा सेल्स और एक प्रॉफिट। क्यों भाई ये क्यों ढूंढ रहे हैं हम? ताकि हम प्रॉफिट का क्या निकाल पाए और जो इस बार हम अप्लाई कर सकते हैं। समझ में आ रही है बात आपको? तो मेरा मुद्दा है इसमें दो टॉपिक है, जिसमें से पहला टॉपिक है किसके बेसिस पे, सेल्स के बेसिस पे, और दूसरा जो टॉपिक बनता है ना हमारा, सेकंड टॉपिक होता है on the basis of basis of last year profit. इसको भी देख लेंगे, बड़ा सिंपल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, लास्ट ईयर प्रॉफिट। इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं पहले, फिर हम उस पर आ जाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर वन देखते हैं हम। एग्जाम्पल नंबर वन, मैंने क्या कहा कि मेरा जो है ना लास्ट ईयर का, लास्ट ईयर का जो एनपीआर है, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं एनपीआर, नेट प्रॉफिट रेशियो, वो दस परसेंट है। और पार्टनर जो जेड है उसका डेथ जो होता है वो डेथ, उसका डेथ होता है मान लेते हैं हम एक दस दो हजार बीस में, ठीक है ना। और नंबर ऑफ पार्टनर कितने हैं वो है एक्स, वाई और जेड। रेशो क्या है इसका one is to one is to one, ठीक है। और क्या जानकारी चाहिए अब इस पार्टनर का डेथ तक का सेल्स, यानी आपको सेल्स मैं बता रहा हूं एक चार दो हजार बीस से लेकर के डेथ कब हुआ एक दस, तो एक दस दो हजार बीस तक का जो सेल्स है हमारा, वो सेल्स आपको मैंने दे दिया, मान लेते हैं बारह लाख रुपए। समझ में आई बात आपको? तो क्या क्या जानकारी अवेलेबल है, जहां तक उसने काम किया वहां तक का सेल्स पता है आपको, उसका रेशो पता है आपको, उसका पिछले साल क्या परसेंटेज से प्रॉफिट कमा रहा था वो पता है। यानी सिंपली देखा जाए एग्जाम्पल नंबर जो वन मैंने लिया है उसका सॉल्यूशन, तो कुछ ये पूरा साल का डिटेल है हमारे पास, उसकी डेथ यहां पे हो गई है, ठीक है, डेथ हुई है उसकी, मान लेते हैं कि हमने, मान लेते हैं हमने लिखा हुआ क्या है हमारे पास, एक दस, एक दस दो हजार बीस में, यानी उसने जो काम किया है, वर्क किया है ऑर्गेनाइजेशन में, वो कहां से कहां तक किया है, क्या बता सकते हो? यहां से लेके यहां तक किया है। और यहां से यहां तक का सेल्स क्या है, यहां से यहां तक का सेल्स क्या है, बारह लाख। अब ये बारह लाख रुपए जो सेल्स है वो करा किसने है ये बताइए मुझे। एक्स ने किया, वाई ने किया या जेड ने किया?
तीनों ने
तीनों ने किया। और पिछले साल का प्रॉफिट ट्रेंडिंग हमारा है टेन परसेंट, मींस हम प्रॉफिट तो निकाल सकते हैं।
टेन परसेंट
तो प्रॉफिट निकालेंगे कैसे सर? प्रॉफिट निकालना तो बड़ा आसान है। प्रॉफिट आ गया ये लो बारह लाख इंटू में दस परसेंट, लेकिन ये तो पूरे साल का है।
एक लाख बीस।
मैंने बोला जो पिछले साल परसेंटेज, सॉरी दस परसेंट निकलेगा, साल का नहीं होगा, वो मैं अगले कॉन्सेप्ट पे आ गया। तो बारह लाख इंटू में दस परसेंट, तो ये आ गया हमारा एक लाख बीस हजार। यहीं से यहीं तक का सेल्स है तो यहीं से यहीं तक का प्रॉफिट भी तो निकलेगा, कितना? एक बीस। अब एक सेल्स अगर तीनों का था तो प्रॉफिट किसका होगा? तीनों का ही होगा ना। लेकिन हमें किसके प्रॉफिट को निकालना है? जेड का। तो जेड का शेयर क्या होगा? जेड शेयर हो जाएगा हमारा एक लाख बीस हजार गुना में वन बाय थ्री, यानी चालीस हजार।
थ्री।
ये प्रॉफिट किसको दे दिया जाएगा? क्या ये एक्चुअल प्रॉफिट है?
नहीं।
ये है सस्पेंस, तो इसको क्या नाम देंगे? प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस का प्रॉफिट है, ठीक है ना। अगर ये प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस का प्रॉफिट है, जर्नल एंट्री अगर मेरे से पूछ लिया जाए तो जर्नल एंट्री क्या होगा सर? सिंपल सी बात है, देखो जर्नल एंट्री, जर्नल एंट्री क्या हो सकता है भाई? पार्टनर्स को तो देना है, तो उसके कैपिटल को क्या कर दो, जब देना है तो टू क्रेडिट कर देते हैं जेड कैपिटल, ठीक है। और दिया क्या है? प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस, तो जर्नल एंट्री ये बन गया और ये बन गया हमारा फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड। बीइंग क्या होगा सर इसका? बीइंग क्या लिखेंगे? Profit given to Z, simple सी बात है, profit given to Z, profit given to Z. कोई दिक्कत यहां तक? तो हमने ये वाला कब, कौन से वाला पॉइंट कवर कर लिया इसमें, जो ये वाला था, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू देखें, यहां देख लेते हैं example number two. Example number two के अंदर क्या है, हमारे पास सेल्स दे रखा है एक चार दो हजार उन्नीस से लेके इकतीस तीन दो हजार बीस तक का सेल्स गिवन है हमें। क्या गिवन है? सेल्स। और मैंने बताया सेल्स मान लेते हैं दस लाख, ठीक है। और इसी ड्यूरेशन का हमारे पास प्रॉफिट भी गिवन है, मैं बता रहा हूं, मैं लिख नहीं रहा, इसी ड्यूरेशन का हमारे पास प्रॉफिट भी गिवन है और वो है हमारे पास मान लेते हैं दो लाख रुपए। क्लियर? और जो पार्टनर का डेथ हुआ है, डेथ का डेट मैं बता देता हूं, जो डेथ का डेट है वो है मान लेते हैं एक सात दो हजार बीस, ठीक है, पार्टनर कौन था जी? एक्स वाई जेड। रेशो क्या था जी? Ratio three is to two is to five. Death किसका हुआ? जेड का हुआ। सारी बातें मैं बताता जा रहा हूं, पूरा क्वेश्चन लिखूंगा तो टाइम लगेगा, वो मैं बता रहा हूं तो समझ में आ ही रहा है, वही चीज लिखा होगा क्वेश्चन के अंदर, है ना। तो डेथ हो गया। इसके बाद जब तक डेथ हुआ है, यानी एक चार दो हजार बीस से काम स्टार्ट किया था ये साल, और एंड हो गया कहां तक? एक सात दो हजार बीस तक। तो जब तक इसका डेथ हुआ तब तक का सेल्स मान लेते हैं तीन लाख है, ठीक है ना। तब तक का सेल्स क्या है? तीन लाख। क्या नहीं, दो हज़ार उन्नीस, मैं वही समझाना चाहता हूं। ये जो है, ये वाला कौन सा साल है? ये पिछला साल है। अब डेट देखिए, क्योंकि मुझे अकाउंटिंग जो करनी है वो करनी है इकतीस तीन दो हजार इक्कीस के लिए। तो आप समझिए इकतीस तीन दो हजार इक्कीस का मतलब है एक अप्रैल दो हजार बीस से लेकर इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक। मैंने जो आपको सेल्स दिया है पूरा, ये पूरा कौन सा सेल्स है? ये लास्ट ईयर का सेल है। तो ये प्रॉफिट कौन सा है? ये भी, हाँ जी, अब इस साल का जब तक उसने काम किया ये करंट ईयर का है, समझे बात? यानी अब यहां पे हमें क्या निकालना है? जेड का हिस्से का प्रॉफिट। तो चैलेंजेस क्या आया भाई? जेड के हिस्से का प्रॉफिट तो निकाल लेंगे, लेकिन हमें परसेंटेज पता चल जाए पिछले साल का। तो परसेंटेज निकालने के लिए फॉर्मूला तो मैंने बताया है, क्या लगेगा परसेंटेज निकालने के लिए फॉर्मूला? प्रॉफिट अपॉन में सेल्स। और वो प्रॉफिट और सेल्स कौन सा, इस साल का नहीं, पिछले साल का। तो सबसे पहले हम परसेंटेज निकाल लेते हैं। तो यहां आंसर मैं कर रहा हूं इसका आंसर में देखा जाए तो परसेंटेज प्रॉफिट, परसेंटेज प्रॉफिट की बात करें तो हमारा सेल्स देखो पिछली बार का मैंने दिखाया दस लाख, तो फॉर्मूला क्या है? प्रॉफिट, प्रॉफिट है दो लाख डिवाइडेड बाय दस लाख गुना में हंड्रेड, रेट आ गया यानी बीस परसेंट मार्जिन प्रॉफिट है। अब करंट ईयर का हमें प्रॉफिट निकालना है, तो करंट ईयर का जो प्रॉफिट निकालेंगे तो करंट ईयर का क्या चाहिए? सेल्स। क्या करंट ईयर का सेल्स दे रखा है मैंने क्वेश्चन में? बिल्कुल दे रखा है। करंट ईयर का सेल्स कितना है? अब ये सेल्स किसने करा है? तीनों ने मिलके। तो हमारा करंट ईयर का प्रॉफिट आएगा, करंट ईयर का प्रॉफिट जो निकालेंगे वो आएगा हमारा तीन लाख गुना में बीस परसेंट, क्योंकि ट्रेंड क्या है बीस परसेंट, यानी छह साठ हजार रुपए। देखिए अब ये साठ हजार रुपए किसकी मेहनत है? तीनों की। हमें निकालना किसका है? तो जेड का शेयर क्या होगा? जेड शेयर प्रॉफिट। तो सिंपल सी बात है, साठ हजार गुना में जेड का पांच बटे में दस, यानी जेड का शेयर क्या आ गया?
ये क्वेश्चन आपका चार नंबर में कई पूछता ही है, मान के चलो ये आएगा ही आएगा चार नंबर का, या तो ये टॉपिक आ जाए या तो ये टॉपिक आ जाए। तो पहला जब सेल्स के बेसिस पे आपका प्रॉफिट कैलकुलेट होता है ना, तो उसके अंदर कितने तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, दो। या तो जीपी दे देगा तो काम आसान हो गया, अगर जीपी नहीं देता तो हम जीपी निकाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जरूरत क्या पड़ेगी, पिछले साल की सेल्स और पिछले साल का प्रॉफिट तो निकाला जा सकता है। क्लियर है यहां तक कॉन्सेप्ट आपको? तो पहला वाला पार्ट हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। इसके बाद दूसरा कर लेंगे, दूसरा इससे भी आसान है, ठीक है ना। तो एक बार पहले फर्स्ट वाले को आप नोट करिए, फिर मैं सेकंड वाले को करूंगा, और सेकंड वाले करते ही हमारा ये टॉपिक क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो फटाफट से एक बार नोट करिए आप। सकता है हमारा लास्ट ईयर का प्रॉफिट, और लास्ट ईयर के प्रॉफिट को ही क्या मान ले हम, लास्ट ईयर का दो टाइप है ना हमारा। देखो जब profit on the basis of profit की बात करें तो एक तो होगा हमारा लास्ट ईयर का प्रॉफिट के बेसिस की बात कर रहे हैं, इसमें हो सकता है कि लास्ट ईयर का सिर्फ प्रॉफिट दे, और या बोल सकता है आपको एवरेज प्रॉफिट पे। और हम लास्ट ईयर की प्रॉफिट की बात करें या एवरेज प्रॉफिट की बात करें तो ये होना चाहिए करेक्ट प्रॉफिट। अगर हमने कोई मैनेजर कमीशन माइनस नहीं किया है तो वो माइनस करके लेना, अगर provision for doubtful debts minus नहीं किया है तो वो माइनस करके आपको लेना होगा, ठीक है ना। तो चलिए हम स्टार्ट क्या करेंगे अब। पहले हमने इससे पहले क्या देख लिया था, इससे पहले देख लिया था सेल्स के ऊपर, सेल्स में दो टॉपिक थे। अब आ जाते हैं प्रॉफिट, प्रॉफिट में भी दो टॉपिक हो जाते हैं छोटे छोटे से। लास्ट ईयर का प्रॉफिट का एग्जाम्पल देख लीजिए। मैंने कहा कि जो एग्जाम्पल है मेरा कि लास्ट ईयर का लास्ट ईयर प्रॉफिट मान लेते हैं कि 12 लाख रुपए का है, ठीक है। लास्ट ईयर का, पिछले साल का मैंने प्रॉफिट मान लिया 12 लाख, और मैंने आपको कहा कि करंट ईयर का जो पार्टनर है वो है एक्स वाई। बोर्ड पे बिल्कुल ध्यान दीजिए, थोड़ा सा उससे अलग है ये, ये है one is to one is to one, और जो जेड पार्टनर है ना, इसकी डेथ जो है वो मान लेते हैं वो एक दस ही मान लेते हैं, सिंपल सी बात है, एक दस ही मान लिया हमने, सिंपल सी बात है। तो क्या है एक दस। अब जो प्रॉफिट कैलकुलेट करना होगा, क्वेश्चन में कुछ बोला नहीं, मैंने बोला current year profit calculate on the basis of last year profit. जो करंट ईयर का प्रॉफिट आपने कैलकुलेट करना है on the basis of last year profit. तो जो ये लास्ट ईयर का प्रॉफिट है वो कितने महीने का है?
बारह महीने।
तो मैंने बोला लास्ट ईयर के प्रॉफिट को आप इस साल का प्रॉफिट मान ले, वर्ड को ध्यान देना, इस साल का प्रॉफिट मान ले, तो इस साल भी बारह महीने का ही माना जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे करता हूँ करंट ईयर प्रॉफिट, या हम मैं निकालता हूँ जेड का शेयर, हमें जेड का शेयर निकालना है, तो बारह लाख रुपए अगर मैंने लिखा है तो बारह लाख रुपए तो तीनों की मेहनत है। तो पहले तो इसको क्या करो, बारह लाख रुपए को आप उसके हिस्से में कन्वर्ट कर दो एक बटा तीन। अब ये बारह लाख रुपए जो है वो पूरे साल की मेहनत है, तो हमें तो इसको कितने टाइम का देना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, यानी पिछली बार वो डेथ कब होता है उससे डेट से कोई लेना देना नहीं था उस डेट तक का, क्योंकि हमें सेल्स गिवन था। लेकिन इस बार हमें डेट से मतलब है, क्योंकि जो प्रॉफिट हमें मिल रहा है वो पूरे साल का है, और हमें प्रॉफिट उसको कहाँ तक का देना है, जब तक उसका मतलब कि उसने काम किया ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर इसका हम प्रॉफिट निकाले तो क्या आ जाता है हमारा, दो लाख रुपए इसका हिस्सा आ गया, समझे बात। अगर हम यहाँ पे बताएँ क्या इसका जनरल एंट्री क्या होगा, तो अगेन वही रहेगा, profit and loss suspense to Z capital. एक क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि बताओ जब कब डेथ वाले केस में, एक नंबर का क्वेश्चन हर बार पूछा गया लगभग लगभग, कि डेथ के केस में कौन सा अकाउंट ओपन होता है, तो जवाब है profit and loss suspense account open होता है। ज्यादातर बच्चों का एग्जीक्यूटर जवाब होगा, मैं लास्ट में भी पूछूँगा जब चैप्टर खत्म होने वाला होगा तो कुछ बच्चे देखना एग्जीक्यूटर बोलेंगे, मैं भी बोल देता हूं कि कौन सा होगा, profit and loss suspense account, ठीक है ना। और ये दो लाख आ गया, दो लाख आ गया, कोई डाउट इसमें? यहां तक क्लियर हो गया। अगला क्या है, एवरेज। एवरेज के केस में क्या कह सकता है कि भाई जो पिछले तीन साल, चार साल, दो साल, एक साल, कुछ भी हो सकता है एवरेज। तो यहां पे कहता है कि आपका calculate, calculate current year profit, current year का प्रॉफिट निकालेंगे on the basis of last three year, last three year average profit. आपको क्वेश्चन में क्या कह दिया एग्जामिनर ने कि आप प्रॉफिट निकालिए, लेकिन प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? आपको तीन साल का एवरेज प्रॉफिट जो होगा उसी प्रॉफिट इस साल कंसीडर करेंगे, यानी आपको तीन साल का प्रॉफिट चाहिए। तो तीन साल का प्रॉफिट अगर मैं लिखूं, एक साल दो लाख रुपए मान लेते हैं, दूसरे साल का प्रॉफिट मान लेते हैं हम यहाँ पे तीन लाख रुपए, और तीसरे साल का हम प्रॉफिट मान लेते हैं यहाँ पे चार लाख रुपए। ठीक है, तो करंट ईयर का प्रॉफिट कैसे निकलेगा? पिछले तीन साल का एवरेज करके। लेकिन आपको यह भी पता होना चाहिए करंट ईयर में जो पार्टनर जिसकी डेथ हुई उसका डेट क्या है। तो मैंने लिखा Z died on एक सात दो हजार बीस, ठीक है, और इसका जो है रेशो है वो है, मान लेते हैं हम एक्स वाई और जेड तीन पार्टनर था, और थ्री फाइव और टू, ठीक है ना। अब आपको अच्छे से पता चल गया डेथ कौन किसकी हो रही है, और Z ने कितने दिनों तक काम किया था, एक साथ तक, यानी इसको जो प्रॉफिट में हिस्सा मिलना चाहिए वो कितने टाइम के लिए मिलना चाहिए देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ आ, तीन महीने, अप्रैल मई जून, जुलाई तो स्टार्ट ही हुआ है, ठीक है। तो कितने महीने तक इसको मिलेगा? थ्री मंथ तक मिलने वाला है बस। तो चलो प्रॉफिट निकालते हैं। सबसे पहले तो एवरेज प्रॉफिट चाहिए हमें, तो एवरेज प्रॉफिट कैसे आएगा? तीनों को जोड़ दो और डिवाइड किससे कर दो? तीन से। इन केस लॉस भी हो सकता है तो लॉस के केस में माइनस कर देंगे, फिर भी डिवाइड किससे होगा? तीन से। तो तीनों को जोड़ दे तो दो और तीन पांच और चार नौ, तो एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा नौ लाख डिवाइडेड बाय थ्री, यानी तीन लाख आ गया। अब ये तीन लाख तो पूरे साल का ही होगा ना, तो हमें जो Z का शेयर निकालना है, Z का शेयर कैसे निकालेंगे जी? तीन लाख पूरे साल का है तो सबसे पहले इसका हिस्सा दो बटे दस। क्या ये पूरे साल का उसे देंगे? नहीं, उसे देंगे हम सिर्फ Twelve.
Three by twelve.
समझ में आई बात आपको? तो इसका हिस्सा निकल जाएगा जो कि कितना निकल के आ रहा है हमारा, आ, चार दो
तीन महीने का निकलेगा ना सर?
तीन महीने तीन बटे बारह ही किया ना,
अच्छा वो शेयर है क्या?
हाँ ये आपका दो बटे दस क्या है हमारा शेयर है, ठीक है। दो आ गया आपका और डेढ़ लाख पंद्रह हजार, क्या आ गया इसका पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। जनरल एंट्री बोला जाए तो जनरल एंट्री सेम यही होना है, profit and loss suspense to Z capital account. अब मुद्दे की बात देखना, मैं इसमें कुछ ऐड कर रहा हूं, ऐड नहीं मैं समझा रहा हूं बेसिकली। अगर मैं बोलता कि यहां पे इस वाले प्रॉफिट में ना मैंने पीएफडी माइनस नहीं किया, तो पहले आप माइनस करिए और माइनस करने के बाद फिर आप उसका एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। समझ में आई बात आपको? हाँ, पीएफडी मान लो मैं दे देता हूं यहां पे कि दो लाख रुपए, तो दो लाख यानी यहां का प्रॉफिट चार नहीं माना जाएगा, दो माना जाएगा, क्योंकि दो तो माइनस कर देंगे आप। तो दो तीन पांच और दो सात, सात लाख डिवाइडेड बाय थ्री जो कि फ्रैक्शन में आ जाएगा, और फिर निकालोगे। ठीक है, कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं? एक तो ऐसा भी क्वेश्चन होगा कि जेड की डेथ हो रहा है, उसका प्रॉफिट पांच हजार है, जनरल एंट्री करिए, ऐसा क्वेश्चन आएगा, यानी उसका प्रॉफिट वगैरह सब क्या कर दिया उसने निकाल के दे दिया, वो करिए। तीसरा, दूसरा पार्ट ये बन सकता है कि इकतीस मार्च को ही जेड का डेथ हुआ है, तो उस सिचुएशन में प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस नहीं होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन होगा। Profit and loss appropriation account debit to Z capital होगा। जब पार्टनर का डेथ बीच में हो जाता है तब क्या निकलता है? सस्पेंस। कितने टाइप से प्रॉफिट को कैलकुलेट किया जा सकता है? दो टाइप से, या तो सेल्स के बेसिस पे या फिर प्रॉफिट के बेसिस पे। सेल्स में दो टाइप देख लिए हमने, कैसे? एक तो परसेंटेज दे रखा होगा, एक परसेंटेज नहीं दे रखा होगा। और अगर हम प्रॉफिट की बात करें, या तो बोलेगा लास्ट ईयर का प्रॉफिट या कुछ भी बोल सकता है वो। मैं मान लो यहां बोलता कि करंट ईयर का प्रॉफिट आप पिछले तीन साल का एग्रीगेट प्रॉफिट मानिए, तो क्या होता है ऐसे सिचुएशन में? पिछले तीन साल का जो जोड़ होगा वही करंट ईयर का प्रॉफिट माना जाएगा। यानी करंट ईयर का क्या मान लेता है? नौ लाख, और सारा नौ लाख से, यानी जो एग्जाम ने टर्म्स यूज करे ना वही करना है आपने। समझ में आई बात आपको? लेकिन जब प्रॉफिट के पॉइंट होगा तो वहां पे टाइम डिपेंड करेगा। अब क्वेश्चन रेज होता है, सर ये तो ठीक है, लेकिन मान लेते हैं इसके अगर पच्चीस मार्च को, पच्चीस अगर मान लेते हैं पच्चीस तारीख को चला जाता है ये पच्चीस सात को, तो क्या होता? ऐसे सिचुएशन में आपको डेज कैलकुलेट करना होगा। कैसे? क्योंकि इसने अप्रैल में काम किया होगा तीस दिन, मई में काम किया होगा इकतीस, जून में तीस और पच्चीस दिन जुलाई में। पच्चीस दिन किसमें? अब इसको टोटल कर देंगे, जो हो गया हमारा तीस और तीस साठ, तीस नब्बे और इक्यानवे, इक्यानवे और बीस, कितने? एक सौ सोलह दिन, ठीक है ना। तो एक सौ सोलह दिन हो गए। तो अब यहां पे जो हमने दो बटे दस किए हैं ना, यहां पे करना पड़ेगा एक सौ सोलह डिवाइडेड बाय तीन सौ पैंसठ।
नहीं वो तो थ्री बाई ट्वेल्व
हाँ सॉरी, ये तो रेशियो है। यहां पे, यहां पे क्या हो जाएगा एक सौ सोलह डिवाइडेड बाय, लेकिन अगर सेल्स बेसिस वाला होता ना तो वो कभी भी जाए उससे मतलब नहीं है, प्रॉफिट सिंपल निकल जाता है, क्योंकि हम बेसिस के इसको ले लेते हैं, सेल्स को ले लेते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। तो एग्जामिनर थोड़ा टफ क्वेश्चन बनाना चाहेगा ना तो वो इस टाइप से देगा, ठीक है, क्योंकि तीन नंबर चार नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है ये। तो फटाफट नोट करिए, मान के चलिए फिफ्टी परसेंट चैप्टर एंड, ये चैप्टर बहुत छोटा सा चैप्टर है। अब इसके बाद सीधा हम करेंगे पार्टनर्स कैपिटल का किस तरीके से ट्रीटमेंट होगा, बस, ठीक है, फटाफट नोट करिए।